मित्रों, मैं हूं डॉक्टर परमार और आप देख रहे हैं चैनल Rmp Info. मित्रों, आज मैं आपको एक ऐसी बीमारी के बारे में जानकारी देना चाहता हूं जिसमें ज़्यादातर तो पशुओं में जोड़ों में सूजन आता है और उसमें पानी भर जाता है और पशु को चलने में दिक्कत होती है, दर्द होता है। यह बीमारी खास तौर पर सभी पशुओं में पाई जाती है, इसे ही हाइग्रोमा कहते हैं। आज हम अपना दुधारू पशु Buffaloe के carpal hygroma, hygroma के बारे में जानकारी देंगे, तो वीडियो को पूरा देखें।
मित्रों, Buffaloe में यह सूजन खास तौर पर नी जॉइंट पर, कार्पल बोन पर होता है, जिसकी गोलाई लगभग छोटे बॉल से लेकर बड़े फुटबॉल तक दिखाई देती है। मित्रों, इसका सूजन का क्या कारण है? खास तौर पर जब अपने पशु की बैठने की जगह हार्ड होती है, कड़क होती है और चिकनी होती है तो पशु को यह रोग होने की संभावना ज़्यादा होती है। मित्रों, इस सूजन को हम पहले तीन भागों में बांटेंगे। पहला सिंपल सूजन, इसमें पशु के कार्पल बोन पर थोड़ा सूजन होता है जो कड़क होता है। दूसरा है पानी से भरा सूजन, यह पहले से थोड़ा बड़ा होता है और इसमें पानी भर जाता है। तीसरा सूजन है, इसमें कोई इन्फेक्शन होने से मवाद यानी पस भर जाता है। तो मित्रों, इसको ट्रीटमेंट क्या है? इसकी ट्रीटमेंट क्या है? प्रथम तो जो सूजन होता है उसके आजू-बाजू के पशु के बाल कैंची से काट डालने चाहिए और थोड़ा पहले वाला जो सूजन है उस पर हॉट फोमेंटेशन यानी गर्म पानी का छिड़काव करें। अ, उसके बाद उस पर जो आयोडीन, आयोडेक्स आइंटमेंट होता है उससे धीरे धीरे मालिश करें तो ये स्वेलिंग कम हो जाता है। और दूसरे टाइप का जो स्वेलिंग है जिसमें पानी भरा हुआ होता है उसमें हमें क्या करना चाहिए, इसे नीडल से पंक्चर करके उसमें से सब पानी निकाल देना चाहिए और फिर अंदर उसी नीडल से प्रोविडन आयोडीन को इंजेक्ट करें। या अगर वो जगह पर इंसिजन लिया है तो उसमें प्रोविडन आयोडीन का गॉज रखें, दो दिन गॉज रखना चाहिए मित्रों। तीसरा टाइप जो होता है स्वेलिंग, उसमें पस या मवाद होता है तो ब्लेड से इंसिजन लेना चाहिए, वह सब मवाद निकाल देना चाहिए। और अगर अंदर दूसरा कोई फाइब्रोमेटस पोर्शन भी हो तो उससे भी निकाल देना चाहिए और फिर टिंचर आयोडीन का गॉज दो दिन तक रखें। इससे पशु को चलने में बहुत ही आसानी होगी। मित्रों, यह बीमारी सभी पशुओं में दिखाई देती है। कई प्राणियों में पीछे के पैरों में तो कई प्राणियों में आगे के पैरों में, बगल में यह गांठ दिखाई देती है। तो मित्रों, अपने बड़े पशुओं में यह गांठ न हो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, पशु की जो बैठने की जगह कड़क ना हो, चिकनी ना हो, सॉफ्ट हो और नीचे लकड़ी का भूसा डालने से पशु को कोई दिक्कत नहीं होती। मित्रों, इतनी जानकारी के बाद मैं ये वीडियो यही पूर्ण करता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने यह सब्सक्राइब न किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you very much.